Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं आंवला का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी इंस्टेंट अचार। आंवला हमारी बॉडी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद माना गया है, तो किसी न किसी रूप में हमें इसे ज़रूर खाना चाहिए। और जो ये आंवले की रेसिपी है ना, ये तो पर्सनली मुझे बहुत पसंद आती है। आंवले के अंदर कई तरह के गुण होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। आँखों के लिए, बालों के लिए, स्किन के लिए आंवले को बहुत अच्छा माना गया है। तो यहाँ मैंने आधा किलो आंवला लिए हैं, इन्हें अच्छे से धो लिया है और अच्छे से कपड़े से पोंछ लिया है। अब हम लेंगे एक कुकर, उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और आंवले को इसमें उबलने के लिए रख देंगे। हमें यहाँ आंवले को ज़्यादा नहीं पकाना है, एक सीटी आने से पहले ही हम गैस को बंद कर देंगे। तीन से चार मिनट में ही भाप में ये अच्छे से पक जाते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से ये पक गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। amla candy की रेसिपी भी मैंने आपसे शेयर की है, वो भी आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। बनाने में बहुत ही आसान और बिल्कुल बाज़ार से भी अच्छी amla candy आपके घर पर बनकर तैयार हो जाती है। सारे आंवले हम बारी-बारी से निकाल कर रख लेंगे और फिर इन्हें ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम इनके बीज भी अलग कर लेंगे। ये देखिए आंवला अच्छे से ठंडा हो गया है, तो अब हम इसके बीज को निकाल कर अलग कर देंगे। आंवले के इस इंस्टेंट अचार को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और खाने में तो ये बिल्कुल लाजवाब लगता है। अगर आपने एक बार ये आंवले की रेसिपी बना लेना तो आप इसे बार-बार खाना पसंद करेंगे। I hope आप सभी को भी ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और जो पहली बार हमारी रेसिपी को देख रहे हैं वो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसी ही हेल्दी और टेस्टी और सुपर इजी रेसिपीज़ आपको मिलती रहें। तो इसी तरीके से सभी आंवले के बीज को निकाल लेंगे और जो इसके स्लाइस होंगे ना उनको भी अलग-अलग कर लेंगे। तो अब बारी आती है हरी मिर्च की। यहाँ आप मिर्च की क्वांटिटी को अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप मिर्च खाने के शौकीन हैं तो आप यहाँ पर मिर्ची को ज़्यादा रख लीजिए। अगर आप कम मिर्ची खाना पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर मिर्च की क्वांटिटी को कम कर सकते हैं। अब इसे बारीक करके काट लेंगे। ध्यान रखिए मिर्च को अच्छे से धो लेना है, उसके बाद अच्छे से साफ कपड़े से उसे पोंछ लेना है, उसके बाद ही हम मिर्च को काटेंगे। तो फटाफट से मिर्च को काट कर रख लेते हैं।
अब हम लेंगे एक कढ़ाई, उसमें डालेंगे सरसों का तेल। दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लिया है। अब ये जब अच्छे से गर्म हो जाए, जब इसमें से अच्छे से धुआं उठने लगे, तब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के जीरा। देखिए जीरा अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई मिर्च। अब तेल में अच्छे से इनको पका लेंगे। तीन से चार मिनट में ही मिर्ची अच्छे से पक जाएँगी और इनका कलर भी चेंज हो जाएगा। तो तब तक हमें इसे पकाते रहना है, चमचे को चलाते रहना है। लीजिए मिर्ची बिल्कुल तैयार है, अच्छे से भुन गई हैं। अब हम इसमें डालेंगे आंवले। मिर्ची बहुत ही तीखी थी तो इसलिए मैंने फेस को कवर कर लिया। अब हमें इसमें डालने हैं कुछ बेसिक से मसाले, जैसे एक चम्मच हल्दी हम इसमें डालेंगे, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। दो से तीन मिनट के लिए इसको चलाते रहेंगे जब तक कि हल्दी और मिर्च अच्छे से मिक्स ना हो जाए। इसमें बहुत अच्छा सा कलर आ जाएगा। अब इसमें डालेंगे बहुत ही ख़ास चीज़ जिससे इसका स्वाद बिल्कुल दुगना हो जाता है, वो है सौंफ। यहाँ मैंने डेढ़ चम्मच पिसी हुई सौंफ इसमें ऐड की है। सौंफ ऐड करने से फ्लेवर तो अच्छा आता ही है, साथ में इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक इसमें ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसे और पकने देंगे। तो लीजिए, बहुत कम मसालों के साथ बहुत कम तेल में इंस्टेंट अचार बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे महीनों भर के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं। तो है ना इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान। इसे रोज़ के खाने में शामिल कीजिए, पराठे के साथ खाइए। अगर आप कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो इसे साथ ले जाइए। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी तो रहता ही है। ये आंवले का इंस्टेंट अचार आपके खाने में चार चाँद लगा देगा। तो आज ही इस टेस्टी और इजी इंस्टेंट अचार को बनाइए और अपने खाने में शामिल कीजिए। आप सभी को ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट कर कर ज़रूर बताइए और ठंडा होने के बाद इसे कांच के कंटेनर में भरकर आप स्टोर कर कर रख लीजिए। रोज़ के खाने में इसे शामिल कीजिए और महीने भर तक भी ये अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। हेल्थी और सुपर टेस्टी अचार बनकर तैयार है। तो फिर मिलते हैं किसी और रेसिपी के साथ। Thank you for watching.